Deepika Padukon और रणवीर सिंह बनने जा रहे हैं मम्मी पापा। इंस्टाग्राम पर शेयर की गुड न्यूज़ Deepika Padukon की प्रेगनेंसी की खबरें सोशल मीडिया पर बीते दिनों छाई हुई थीं। वहीं अब एक्ट्रेस ने पति रणवीर सिंह के साथ शादी के बाद पहली प्रेगनेंसी का अनाउंसमेंट कर दिया है। साल 2023 में पठान और जवान के साथ बॉक्स ऑफिस पर धूम मचाने वाली फाइटर एक्ट्रेस Deepika Padukon बीते दिनों प्रेगनेंसी की खबरों के चलते सुर्खियों में छाई हुई थी। हालाँकि एक्ट्रेस या उनकी फैमिली ने इस पर रिएक्शन नहीं दिया था और ना ही ऑफिशियली कपल ने अनाउंस किया था। लेकिन अब Deepika Padukon और रणवीर सिंह ने फैंस को गुड न्यूज़ दे दी है। कपल ने इस मौके पर खूबसूरत पोस्ट शेयर किया है, जो तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और फैंस बधाई देते हुए नजर आ रहे हैं। साल 2023 में पठान और जवान के साथ बॉक्स ऑफिस पर धूम मचाने वाली फाइटर एक्ट्रेस Deepika Padukon बीते दिनों प्रेगनेंसी की खबरों के चलते सुर्खियों में छाई हुई थी। हालाँकि एक्ट्रेस या उनकी फैमिली ने इस पर रिएक्शन नहीं दिया था और ना ही ऑफिशियली कपल ने अनाउंस किया था। लेकिन अब Deepika Padukon और रणवीर सिंह ने फैंस को गुड न्यूज़ दे दी है। कपल ने इस मौके पर खूबसूरत पोस्ट शेयर किया है, जो तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और फैंस बधाई देते हुए नजर आ रहे हैं। पोस्ट को शेयर करते ही सेलेब्स और फैंस के कमेंट में रिएक्शन की बहार आ गई है। कृति सेनन ने कमेंट में लिखा, ओएमजी बधाई हो दोनों को। कुबरा सैत ने लिखा, ओहे आज इंटरनेट ब्रेक हो गया है, बधाई हो। सिंगर श्रेया घोषाल ने लिखा, ओएमजी मैं बहुत एक्साइटेड हूँ, आप दोनों के लिए बहुत खुश हो, बहुत बहुत बधाई हो। एक फैन ने लिखा, बॉलीवुड की मदर रियल में मां बनने जा रही है। गौरतलब है कि 5 जनवरी 1986 में जन्मी Deepika Padukon 38 साल की है। वहीं उन्होंने साल 2018 में एक्टर रणवीर सिंह के साथ शादी की थी, जिसके बाद शादी के 6 साल बाद कपल पहली बार पेरेंट्स बनने वाला है। ये खबर हाल ही में बाफ्टा में उनकी उपस्थिति के बाद आई है। अवार्ड शो में प्रेजेंटर रही दीपिका ने साड़ी पहनी थी और अपने पेट को ढकने की कोशिश करती नजर आई थी। वर्क फ्रंट की बात करें तो आखिरी बार Deepika Padukon को ऋतिक रोशन और अनिल कपूर के साथ फिल्म फाइटर में देखा गया था, जिसने बॉक्स ऑफिस पर लगभग 211 करोड़ की कमाई भारत में की थी। वहीं वर्ल्ड वाइड 300 करोड़ पार हो गया था, जबकि फिल्म का बजट 250 करोड़ बताया गया था।